समढ संग आज का जो हमारा गोल्डन नियम है वो सारे गोल्डन नियम का आधार है सारे गोल्डन नियम का आधार इसलिए है क्योंकि समढ संग का जो नाम आज के समय है वो समढ से आरंब होता है पुराने समय में हम खाली इसको संग भोला करते थे पर अभी और भी संग बन गए है इसलिए अपनी जो खास पहचान रही है पुरानी जो हमारी राष्ट्यता है पुरानी उसके नाम पर समढ संग बोलते है तो जब संग ही समढ का है तो इसका पहला गोल्डन नियम, पहला सुनेरा नियम, पहला अमर नियम केवल समढ है यानि की समढ के अत्रिक्त यहां और कोई नहीं हो सकता हो इसलिए समढ सब्द की जान समढ संग के लिए बहुत ज़्यादा महत्पून होती है अगर केवल समढ से हटाके और समढ के अलावा अगर किसी और के भी लिएं से बुला जाता है तो फिर यह समढ संग नहीं रहेगा फिर यह मिक्स संग हो जाएगा इसलिए समढ संग तभी तक ही एक्जिस्ट करता है अस्तित में आता है जब तक इसमें केवल समण रहेंगे बहुत सारे जो विद्वान हैं बहुत बड़ी बड़ी डिग्रियां लेकर जो बैठे हुए हैं जिनके आगे पीछे सरकारी पोश्ट, सरकारी डिग्रियां होती हैं जो बड़ी यूनिवस्टिव में पढ़ाते हैं क्योंकि हमारे समण लोग काफी तादात में बहुत ज़्यादा तो नहीं कहेंगे पर जीरों से आरंब हुए और फिर बड़े तो काफी संख्या में समण हैं बहुत सारे पत्रकार, बहुत सारे राइटर, बहुत सारे लेखक, बहुत सारे जो फिलोसफर अपने आपको गोसित करते हैं या जिनको सरकार गोसित करती है, बहुत सारे बुद्धी जीवी, बहुत सारे विचारक, बहुत सारे चिंतक, ये लोगों की जो पूरी जमात की जम समण अर्थ से, समण क्या है इससे रूबरू नहीं हो पाए और उन्हीं किताबों में मंडराते रहे जिन किताबों का लेखक और राइटर कोई और रहा समण नहीं था। क्या है या समण क्या हो सकता है या समण का अर्थ कितना गहरा है, कितना उतला है, या है भी या नहीं भी है, इसको आज जब हम उनको बताते हैं, या वो जब पहली बार सुनते हैं कोई समण संग भी है तो उनको समझ नहीं आता बहुत जादा अगर कहीं ध्यान लगाते हैं तो बस इतना ही समझ में आता है कि बुद्ध को महा समण बोलते थे ये कोई बुद्ध से संबंदित लोगों का संग रहा होगा कोई धम्मिक कोई समय संग भी अपने नाम के साथ में संग लगाने आरहम कर दिये और समण सब तो दूर दूर तक है ही नहीं इसके सबसे पहले ये समझें जब किसी को समझाएं कि समण है क्या और समण का अर्थ क्या है समण सब्द पूरा का पूरा होता कैसा है अगर आप किसी को ये समझाने में काम्याब हो गए कि हम समण हैं गारब से कहो हम समण हैं गरब से कहो हम समण हैं गारब पाली भासा में बोलते हैं गारब का मतलब होता है सद्धा सद्धा का मतलब विश्वास के साथ कहो कि हम समण हैं या आवाज दो हम समण है या समणों का सबसे पुरातन जो संग है वो समण संग है समण सब्द को अगर आप समझाने में कामयव होगे तो समण संग को लगबग पूरा आप उसे समझा दोगे बाकी उसके खून में है, सिर्फ उसको याद दिलाना है कि वो समण अगारी सभी के पास पूरी होनी चाहिए कि समण का अर्थ क्या है और समण कौन सा सब्ध है, पहले कहा था, अब कहां है और कहां से कहां चलकर कहां आकर फिर दुबारे से हमको मिला है. सम गण सम जो सब्द बना हुआ है पाली के अंदर सम का मतलब होता है बरावर वाले समता वाले और सम का एक अर्थ होता है शांती वाले सद्भावना वाले अच्छे लोग तो सम दोनों में आता है और जो कोई ऐसा व्यक्ति होता है जो समानता वाला होता है उसको समक भी बोलते हैं पर अगर सम में गण लगा दें और दोनों सब्दों के मिला के बोलें तो सम गण हो जाता है और सम गण का ही शौट जो अर्थ है वो है समण और समणा समणी या सामने ये समण से बहुत सारे सब्ध बंद हैं, इसका मतदब जो सांती क्रिय लोग थे, जो बरावर्टा में विस्वास रखने वाले लोग थे, उनका जो समू है, उनका जो पुरा गड़ है, गड़ माने लोगों का समू, उसको समण बोलते हैं, या एक व्यक्ति को समक को भी समण बोलते हैं और जो महिलाए उसको समड़ी बोलते हैं इसका जिक्र बार-बार मिलता है समड़ा समड़ो समड़ी बहुत सारे जिक्र मिलते हैं यह सारा सारा जो समड़ है वो प्राचीन हमारी राष्ट्यता रही है राष्ट्यता इसलिए रही है क्योंकि अगर आप अपने आप को ये ढूंडोगे कि आप क्या हो या किसी सामने वाले व्यक्ति को जब आप समझाओगे और उससे पूछोगे कि आप ये बताईए कि आप क्या है तो थोड़ी देर के लिए तो वो चक्रा जाएगा और जब उसे हो साएगा तो वो अपनी आइजेंटिटी अपनी पहचान ब कि हम इंजिनियर हैं हम डॉक्टर हैं या कहेगा कि हम किसान हैं मजदूर हैं या कहेगा कि हम व्यापारी हैं या कहेगा कि हम किसी जातवात के नाम से जाने जाते हैं या कोई वर्ग वर्ग बताएगा या कोई गोत बताएगा पुराना या किसी कवीले का गाउं का नाम बत कहाईगा कि हम भारतीны पर भारत सब्द तो अभी आया है भारत सब्द कोई जादा पुराना सब्द नहीं है भारत पेहले उसकी राश्टेता क्या थी अगर आप यह इसे से पूछेंगे तो बता नहीं सकता कोई भी नहीं बता सकता और कोई इसने नहीं बता सकता क्योंकि समड़ लोग के लावा किसी की राष्टेता रही नहीं है और समड़ों की राष्टेता रही जो समड़ नहीं है वो तो बताएगा नहीं जानकर नहीं बताएगा और उसे पता भी होगा क्योंकि उसकी टाइम में अगर पहुँचेगा तो कहेगा कि सोले महा जन्पदों का व्यक्ति रहा है पर सोले महा जन्पद में से अपने जन्पद का नाम ही बताएगा पर पूरे जन्पदों में से एक संहू बना है एक गण बना है एक संग बना है इसका नाम कैसे बताएगा तो यहां के ज ही भी लिखावा मिलेगा नहीं कि हमारी राष्ट्यता समण है पर यह पुरूब हो जाती है यह सिद्ध हो जाती है यह सफल हो जाती है यह तरकों से हम इसको बता सकते हैं हम इसलिए बता सकते हैं क्योंकि जब तक हम यहां अकेले थे यानि सारे के सारे लोग समण थे तब हमक से ना हो हमारे कब्ली से ना हो हमारे सोले महा जन पसे ना हो और कोई व्यक्ति अगर बाहर से आए तो क्या कहेंगे जो इंगलिस में है उसको फॉर्णर बोलते हैं यानि फॉरिंड पार्ट बाहर का बाहिया पार्ट बोलते हैं बाहरिस्द साब बोलते हैं पर हमारे यहां तो बोलते थे वो सब्द छुपा दिये गए वो इसनिये छुपा दिये गए कि अगर वो सब्द हमारी समझ में आ गए तो ये किलियर हो जाता है कि समण लोग यहां के लोग हैं और जो बाहर से आने वारे लोग हैं वो समण नहीं क्योंकि आप आज देखोगे पूरे भारत में त तो एक प्रजाती मिलती है जिसको लोग ब्राहमन बोलते हैं वमन बोलते हैं वो प्रजाती आपको पूरे भारत में अलग अलग रूप रंग की मिलेगी आप हेरल में जाएंगे अलग रूप रंग की होगी आप मदरास में जाएंगे तमिलाडों में जाएंगे अलग रूप रंकी होगी आप अगर इधर जाएंगे उपर मंगोल के उपर तो मंगोल जैसे चेहरों की पहाले जैसी चेहरों की मिलेगी आप अगर कस्मीर में जाएंगे तो कस्मीर जैसी चेहरों की मिलेगी आप अगर मद्धे इश्या में जाएंगे तो अलग तरह की मिलेगी, आप अगर मद्दे भारत में जाएंगे तो अलग तरह की मिलेगी, आप राष्थार में जाएंगे तो अलग तरह की मिलेगी, पर उन सबका एक नाम कौमन है, जिसको पूरे भारत में पचलित है, ब्रहमन है, और वो अलग अलग रूप रंग के होत अलग अलग लोग एक ही नाम से कैसे जाने गए जबकि हमारे पास वाटसेप नहीं था, जबकि हमारे पास में टेलीफून नहीं था, जबकि हमारे पास में टेलीग्राम नहीं था, जबकि हमारे पास में चट्थी नहीं थी, जबकि हमारे पास में भासा भी नहीं थी, हम बात की खाड़ी से आने वाले हैं जो यहां शक आए या हून आए या जवन आए वो अलग भासा लेके आए उनके रूप रंग अलग थे जो मंगोल से आए उनकी भासा अलग थी उनकी रूप रंग अलग थे जो चाइना की तरफ से आए उनके रूप रंग अलग थे वो अलग तर और उन्होंने एक ही नाम दिया उन सब को पूरे भारत में, तो एक की सब्द पिछलित हुआ, जो भी बाहर से आया, जो भारत में नहीं रहता था, उसको उन्होंने वाहिय कहा, वमन कहा, वम माने वैसे तो भमन माने तो घ्रणा भी होती है, भमन का जो अर्थ है वो घ्रणा ह पर वम माने उल्टा या उल्टी होती है और जो वमन है इसका मतलब वम प्लस गण उल्टे लोगों का सम हो यानि जो हमारी तरह सीधे नहीं है हमने उनको उल्टे कहा विप्रीद कहा क्योंकि हमारे जैसे नहीं है सम नहीं है वम है इसलिए वामपक्ष होता है तो सम नहीं है वम नहीं है तो उनको हमने वमण कहा तो वमण के नाम से ही जाने जाने चाहिए थे पर भारत में उनको वमण की वज़े ब्रहमण कहते है तो हम लोग जो समण थे उनका सब्द कहा गया वमन का ब्रहमन हो गया, समन का क्या हुआ? पर ये सब्द जैसे ही बताया जाता है कि समन का शर्मन कर दिया गया, वैसे ही सीसे की तरह पूरा का पूरा पूरा पिच्चर किलियर हो जाती है. अब समझ में आ जाता है कि पाली में जो लोग समन थे, उनको शर्मन कर दिया गया, और जो लोग पाली के अंदर वमन थे, वमन थे, उनको ब्रहमन या बामन या बमन कहा गया. यानि लोग यहीं हैं, लोग कहीं गए नहीं, सिर्फ उनके नाम बदले, नाम बदल जाते तो भी कोई दिक्कत नहीं होती, पर नाम के साथ साथ में उनकी जो पहचान का जो काम था, वो भी बदल के उनको बताया गया. और यह पॉसिबल तब हुआ, जब लोग अपने ग्यान को, अपनी संखती को, अपने आचार वेवार को और अपनी कल्चर को भूल कर दूसरों की किताब और दूसरों के स्लोक और दूसरों के मंतर और दूसरों के नाटक, दूसरों के मंचन और दूसरों के प्रचार में उ होता है पच्चार का असर होता है और वही हुआ कि समण सब्स भूले सात daar सव्मंण सब्सक्राइभ कि जो बुरायां थी भी हमने एदोट गडिली है उनको हमने सही माल लिए और मलड़ सब्सक्राइभ जो सिर्फ याचक थे वह जो सिर्फ उनकी हातों में हमने दे दिया। ये सिर्फ एक प्रचार कारण और जो बातें हम पुरानी भोले उसके कारण हुआ है। तो ये सिद्ध होता है कि जो वमण लोग हैं, उनको नाम यहां के लोगों ने दिया। इसलिए उनकी एक पहचान है, उनकी एक आइडेंटिटी है। उन पर वो काम आज के समय हमको स्रम करके छोटे बदाए जाते हैं, छोटे काम नहीं थे, सारे काम थे, जैसे जो फिलोसफी का काम था, यानि के जो चिंतन और मनन का काम था, जिसके गुरु उद्ध रहे हैं, वो महा स्रमण रहे हैं, वो फिलोसफर थे, चिंतन थे, मनन थे, सैक् सब्सक्राइब जैसा हमारा ब्यापारी है जिसको अनाथ पिंडग बोलते हैं वो दुनिया का 27% GDP के साथ में बैल गाड़ियों में माल भर भर के जो भी यहां बनता था चाहे वो कपला था चाहे वो खेत का काम था चाहे फसल थी चाहे वो अन्न था वो भेजा करता था और भा होने वारे लोग सारे सारे समण थे यानि कि सैना पती का चंद को तो मौर रहे और जो सैना थी सारी सारी समण की तो हम वोरियर रहे हैं सैना पती रहे हैं सैनिक रहे हैं तो हम जीवक जैसे डॉक्टर रहें तो डॉक्टर जीवक क्योंकि जीवक समण थे और उन्होंने बु बड़े चमतकार किये, उस समय सरजरी भी की और उस समय मेडिकल के वो बाश्चा भी थे, इसलिए जीवक का नाम अभी भी अमर है, और हमारी यूनिवेस्टिया रही, तक्षला के अंदर और नालंदा के अंदर सारी सारी जो बाद में बनी, और उनमें सारे पढ़ाने वाले प्रोफिशर ते वो भी समण थे और पढ़ने वाले भी समण थे, जो समराट असोक ने पहली बार अक्षर बनाए, जिसको असोक लिपी बोलते हैं, और जो अक्षर बने जिनको देवनागरी लिपी बाद में बुला गया, नाग लोगों ने दिया, देवनागरी लिपी, व वो भी हमने बनाई और वो अक्षरों को पढ़ने वाले जो लोग थे वो पढ़ने वाले भी समढ़ी थे यानि लिखने वाले समढ़ थे पढ़ने वाले समढ़ थे जितने कसक थे जितने किसान थे वो सारे समढ़ थे यह पुरू होता इस बास से क्योंकि जो महा समढ़ विद्दत हुआ करते थे तो ग्यार्वे साल में उनके यहां जो वप मंगल यानि बीज बोने का उससा हो रहा है तो वहां पर वो जंबू पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं और उनके खेतों में एक हजार हल चल रहे हैं उनके पिता सबसे बड़े कर सकते हैं उनके नाम भी क सब्द है वो फसल से संब्दित था वो सारे किसान थे और वो तो पूरे कविले का नाम भी साक के ही था साक के मतलब साक सब्जी वाला तो हम फार्मर भी रहे हैं पूरे फार्मर पूरी लेंड भी हमारी रही है और लगबग हम सारी चीजों के जानकार हो ग्याता रहें और स समढ उत्पन करते थे उत्पत्ती करते थे इसको पाली भासा में उत्पन करना या उत्पत्ती करने का मतलब होता है जाती जो बुद्ध ने बताया जाती दुखा जरा दुखा मरनंग दुखा व्याधी दुखा यानि बीमारी दुख है मरना दुख है पैदा होना दुख है औ और उत्पन होना यानि जो पैदा होता है उत्पन होता है जाती दुख है तो कोई चीज अगर उत्पन होती है तो उसको बोलते है जाती इसलिए पेड़ पौधों की जाती होती है क्योंकि वो उत्पन होते हैं जितने जीव हैं उनकी जाती होती है क्योंकि वो उत्पन है तो जो चीज उत्पन होती है उसको हम जात या जाती होते हैं तो जितने लोग थे वो कुछ ना कुछ उत्पादन करते थे उत्पन करते थे इसलिए उत्पादन के नाम पर जो उत्पादन करते थे उनकी पहचान बनती थी कि यह कसक है इसकी जाती क्या है कसकी उत्पादन करता है खेती का किसान का फसल को पदन करता है तो इसकी जाती कस्सक है जो तीर कमान बना रहा है उसको कहते थे ये कारपेंटर है बड़े है तो इसकी जाती बड़े है जो राजा था उसकी जाती राजा जैसी थी और जो सेनपती था उसकी जाती सेनपती जैसी थी तो उत्पन करने व पक्षी को बोला करते हैं पाली में जो पक्षी की तरह उड़के दूर से आता था और उसी को बोला करते थे जो बहारी है जो वम है जो विपरीध है वो कोई काम नहीं करते थे उनके पास कोई काम नहीं था वो कोई काम जानते भी नहीं थे सिवाए एक काम के के वो याचक थे याचना करते थे, मांगते थे और मांगकर खाते थे समणों के दरवाजे पर याचना करते थे, समणों के दरवाजे से मांगते थे समण ही उनको खाना देते थे और याचक थे इसलिए आज भी वमणों की जाती नहीं होती क्योंकि वमण यहां के नहीं है और समणों की जातियां होती है क्योंकि जैसे ही समणों का संग टूटा उनके काम के आधार पर उनके गुट बनते गए और उनके टुकडे होते गए पर वो जाती के नाम से जाने जाते हैं इसलिए वो व्यक्ति जो जाती रखता है वो समण है और वो यहां का है और जो व्यक्ति जाती नहीं रखता यानि उत्पन नहीं करता कुछ भी चीज वो व्यक्ति मंगता है या चक है मांगने वाला है आज के समय समय बदल गया है वो अलग बात है पर आज भी ये बात सच है और ये बात पहले भी सच थी तो समणों का जो इत्यास है वो सारा का सारा बाहर के लोगों ने लिखा है जो मैगस्तनीज की इंडिका है उसमें समण सब्द और समणों की व्यक्या उसमें लगाता रहाती रहती है जो बुद्ध का इत्यास है जो जैनों का इत्यास है जैन तो समण के नामसिक्णों की वो भी सारे समण र अंदर बार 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 आपको मिलता है पर ब्रहमण सब्द नहीं मिलता करें ब्रहमण सब्द नहीं मिलता सिर्फ वम सब्द मिलता है या बंवर मिलता है बंवर माने घ्रना मिलता है यह जो सब्द बदल गया और समण से शिर्मण हो गया इसलिए इसको भूल गए बार बार हमा महापुर्सोंने खास्तों से बावासाब करने यह कैवार बताया है कि यहाँ पर जो संगर्स होता है यानि जो हमारी इतने वी संसाध है उनicken के लड़ाई उ जखड़ा शिर्फ दो लोगों में होता है दो तरह के संकती में होता है एक ब्राहमन संकती और एक शिर्मन संसकती उन्होंने हिंदी का सब्द यानि की जो संसकाइज सब्द है शिर्मन अस्तमाल किया है जबकि उन्होंने सोलवा बोलिम हमें पाली का भी दिया है उसमें समण को ही सरमन बोलते हैं, अगर समण को ही सरमन बोलते हैं और समण की पैचान समण से हमें पहले से मिल जाती, तो आज ये जो हमारे सारे दिखार गए हैं ये बच जाते, ये इसलिए बच जाते क्योंकि समण हमारी ultimate पैचान है. समण के बाद कोई सब्द नहीं है सिवाए राजा और सासक बनने के लिए आप अगर अपनी पहचान को मूल निवासी बताते हैं तो मूल निवासी व्यक्तियों में आप उनके वर्गी करन यानि जो जात का आज के समय अभ्यास होता है क्योंकि अब काम के उपर जात का अभ्यास नहीं होता अब जात का अभ्यास छोटे बड़े का अधार पर होता है कि किसको छोटा करना है किसको बड़ा करना है जब कि ये सारा हवा में है तो जो अभ्यास यहां होता है वो मूल निवासी में भी होता है यानि व्यक्ति केता अच्छा मूल लिवासी हो अच्छी बात है तो मूल लिवासी में क्या हो ऐसा पूछता है अगर आप अपनी पहचान बहुजन में रखते हैं तो बहुजन सब्द में जब वी आता है कि बहुजन में हैं तो बहुजन वाला पूछता है आपसे कि अच्छ आने की आवश्कता भी नहीं क्योंकि मूल निवासी का जो उल्टा सब्द है उसको बोलते हैं विदेसी और जो बहुजन का विलोम सब्द है उल्टा सब्द है उसको बोलते हैं अल्पजन पर समण का जो उल्टा सब्द है वो वमण है तो समण जो लोग हैं उनकी कोई आज के समय की जो जाती है वर्गी करने वो पहले नहीं हुआ करती थी काम आधारित उनकी पहचान थी पर उनकी राष्टे पहचान समण थी काम कोई भी करे पर उसको समणी बोला करते थे पुरानी समय में पुरानी डिक्सनरी में जो पाली का इत्यास है उसमें कास सिस्टम आज की त आ सकते हो क्योंकि वो कोई काम नहीं करते थे कोई उत्पादन नहीं करते थे जात उसी की होती है जिसका उत्पादन होता है तो उन्होंने यहां की महिलाएं इस्तमाल की क्योंकि महिलाएं लेके नहीं आए तो यहां की महिलाएं इस्तमाल करने के बाद उन्होंने जो अपना वर्गी करण किया, वो एक पाइदान और उचा किया, उन्होंने अपने आपको उसी हिसाब से वमन बताया, जो हम बताते थे, बाद में उन्होंने उसको ब्रहमन किया, और जो बच्चे पैदा हुए, उन बच्चों को संकरवन बताया, यानि हाइबिड, मिक्स ब्रीड, जो स मतलब, जो वन उन्होंने लिखा, वन का मतलब होता है, रंग, वन बोलते हैं पाली में, रंग, उनका रंग था सेथ, यानि कि सफेद, और सफेद को हम लोग बोलते थे अवन, यानि बिना रंग का, उनको अवन बोला करते थे, और हम अपने आपको समण जितने भी थे, वो सवन बोला करते थे यानि के सुनहरे रंका निज रंका काले रंका डार्क रंका हिरन जैसे रंका गोल्ड तो बाद में आया गोल्ड जैसे रंका या सूरज के ढलते हुए जैसे रंका या सूरज के उकते हुए जैसे रंका या फसल के पकने जैसे रंका हम इसको बोला करते थे और जो इन रंगों से सवन से यानि हम सवन और वो अवन से जो मिलके बना उसको बुला संकरवन यानि मिक्स रंग यह तीन वन हुआ करते थे पर उनोंने जो बाद में एक वर्गी करण और किया डिफरेंशिट करने के लिए अपने लिए तो उनोंने जो छत वाले लोग होते थे या जो खेती वाले लोग होते थे उनको खेती और चत्रिया कहना सूख किया और जो ब्यापारी लोग होते थे वैसे लोग होते थे या वैसिया होती थी वैसे माने नर ब्यापारी बेचने वाला और वैसिया मतलब नारी बेचने वाली जो सामान बेचती थी तो उन्हों या खेत वाला खेतिया को छेत्रिया भी एक अलग से बना पर जातिया नहीं बना, इसलिए कोई विद्वान अगर बहस करना चाहे और कोई हमारा जो समण है वह वहस में हिसा लेंड लेना चाहे, विश्कक उसको कुछ पता नहीं है, कोई चिंता की बात में, विश्कक उसने प्रपसन्त करना चाहिए कि आप हमें ये बताओ कि आपकी आईडेंटीटी क्या ए आपकी राश्टे तक क्या है आपकी पहचान क्या है वो्ये constant बताइगा या तो बहार्ती है या कोई karch या क्या वर्ग या कुन प्रॉफडिन अफ़सर मेगरा बताएगा पर वो ये नहीं बता सकता कि बुद्ध से पहले हमारी पचान क्या थी बुद्ध के समय हमारी पचान क्या थी असो के समय हमारी पचान क्या थी असो के समय हम क्या बोले जाते थे पर अगर आप उसे याद दिलाओगे कि सिर्मन बोला जाता था तो आप उसको आसानी से समझा सकते हो कि जो सिर्मन सब्द है पाली में औरिजनल यही समण है और जो ब्रहमन सब्द है वही पाली में औरिजनल वमन सब्द है वम सब्द है वो यहां का नहीं है यही कारण है कि पूरे भारत में ब्रहमन वमन के नाम से इखटे हो गए जिनकी संक् जो रूल है मानना पड़ेगा, इनकी आग्या माननी पड़ेगी, और हजारों साला तक उन्होंने आग्या माननी भी है, क्योंकि याचक तो याग्या मानता ही है, जो विकारी है वो तो आग्या मानता ही है, इस इस्तिती में ना आ जाएं वो दुवारा से, इसलिए अपने पत्ती के नामते, जाती के नामते, उस से ही इंगित किया रोसी में उनको उलजा के रखा, और वो उलज़कर टुकड़ों में तूट गे, एक अगर कहीं वमल होता है, तो उसके पास अगर दस जार आदमी आस पास रहते हैं, तो वो सारे के सारे समण होते हैं, पर के बाद भी आप ये कहते हैं हमारी तो जात ये हमारा तक गोत रिये हमारा तो वर ये हमारा तो छेत रिये तो फिर आप समण नहीं है फिर आप उनके जाल में उलजे हुए वो पक्षी है जिसकी जान बचने वाली नहीं है ये सिस्टम है और अगर आपने सिर्फ यही कहा अप से कहता हूँ मैं समण हूँ अपनी गाड़ी पे लिखवाते हैं गारफ से कहता हूँ मैं समण हूँ आप यह कहते हैं आवाज दो हम समण हैं आप कहते हैं कि हमारा संग समण संग आप कहते हैं कि मेरी मूल पैचान समण है मैं पैदा ऐसी जनमजास समण हूं फिर आपको किसी सार्टिफिकेट की किसी जानकारी की या किसी की मानिता की आउश्कता नहीं है फिर आप एक साथ ही खटे हो जाते हैं ये तना चमतकारिक सब्द है आपने चमतकार में कभी यकीन किया हो ना किया हो पर आप कर सकते हैं कि ये सब्द जैसे जैसे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे आपके मुक्ति के जितने दरवाजे बंद किये हैं वो एक ठोकर में खुलते चले जाएंगे सिर्फ एक सब्द से चाहे आपके पास सिक्षा हो या ना हो चाहे आपके पास पैसा हो या ना हो चाहे आपके प सब्द के आने से ये सारी चीज़ें आ जाएगी ये चमतकार दुनिया में होते रहते हैं दुनिया में जिन लोगों ने में कामिया भी पाई है वो कोई ना कोई जूटा सचा सब्द पकड़ लेते हैं और जूटे सच जूटे सचे सब्द का अतना प्रचार करते हैं कि लोगो स्थर्ण इसकी किताब में चीक कर सकते हैं एसको आप बुद्ध के त्री पी ट्रक में चीक कर सकते हैं और अगर चैक ना भी करना चाहें तो सर्मन का समण होता है यह आपको हर एक डिक्स कनी में मिल जाएगा तो यह जो हम कहते हैं बार-बार के केवल समण, केवल समणा मिश्णिय कहते हैं क्योंकि हम कोई राजनितिक मंच नहीं है, देखिए राजनितिक के अंदर तो आपको हर एक आदमी का हाद जोड़ना पड़ेगा, राजनिती की जो आइडिलोजी होती है या विचारधारा होती है सिर् जीत जीत होती है, संग में नेवर कभी हार नहीं होती है, संग कभी नहीं हारते, क्योंकि संग कभी जुआ नहीं खेलते, संग कभी इस तरह का नहीं लगाते कि बोट हमें आई तो जीत गए, बोट नहीं आई तो हार गए, यह जुआ होता है, संग हमें सा इस नहीं जीतता है, क्योंकि संग में एक विचारधारा होती है विप्रीत विचारधारा का हुआ जिक्री नहीं होता संग में सारी लोग एक ही मत के होते हैं संग एक शक्ति के रूप में होता है संग एक ऐसे होता है जैसे जो शेरों का एक जुंड है या एक ततयाओं का जुंड है या एक मदमु है कि आपको अपने सब्द को अपने सद्द को अपने वर्ड को अपने समण को तिन्रा दिन्राद सीने पे लिखना है टी सट पे लिखना है माथे पे लिखना है सरीर पे गुदवाना है अपने बच्चों की किताब लिखना है किताब समण की खेदी है कौपी जिसमें लिखा ह हो समण है, वो करना है, गरब से कहना है, हम समण है, हम समण के अतरिक कुछ और है, है नहीं, पुराने हम समण है, हमारा जो रुत्वा है, हमारी जो सान है, हमारा जो उचा मत्था है, वो समण होने का है, ये गरब, ये गारब जैसे जैसे हमारे सरी के अंदर आता जाएगा, व हमारा golden नियम है क्योंकि इसमें समण के अलावा किसी और की entry नहीं हो सकती संगों के अंदर एकी विचार के लोग आते हैं एकी तरह के लोग आते हैं संग के अंदर दूसरे विचार के लोग या दूसरी golden नियम है हम उसी के उपर सारा का सारा बेस होके चलते हैं कोई liberal आदमी आ सकता है कोई बहुत ज़्यादा ग्यानी आ सकता है वो कहेगा कि नहीं यह तो आप भेदवाप कर रहे हैं यह तो कटरता है यह तो फलानी बात है तो धानी बात है तो उसको समझाना चाहिए कि भाई हम चौनाव नहीं लड़ रहे हैं हमारी चौनाव की एडलोज नहीं है अगर कोई समझान चौनाव लड़ने जाता है तो जा सकता है इसके बात के नियमें जवाएंगे पर वहाँ वो जाके वंदों के हाच जोड़े वंदों का खुश करे उनकी बोट ले अपने हिस्सिमन को क पर संग अपने ही लोगों के पादः जाता है और संग में अपने ही लोगों आ सकते हैं ये उसका धão है ये gusta का नियम है इसलिए हपकोई भेदवाब्या कट्टटा नहीं कर Dreth आप दुनिया के किसी भी संग को अठा गे देखेंगे, ये संग का basic nniam है, संग एक ये तरह के लोगों का बनता है, और जिन के लिए बनता है, उनी के लिए पूसका करता है, और संग कभी खाली हाथ नहीं आते हैं, इसलिए जो समढ संद्धियर, केवल समण है वो बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है इसको आप लगाता लगाता लोगों से इसकी व्याक्या करें इसका जिक्र करें इसको लिखें इसको वीडियो बनाएं वीडियो सुनें वीडियो करें समण की कैसारी वीडियो हमारे पास हैं उनको देखें और इस गोल संगं नमामी, संगं नमामी, संगं नमामी.